नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर और हरी मिर्च का अचार। देखिए, अचार तो सभी बना लेते हैं, लेकिन आपने अक्सर सुना होगा कि उनके हाथ का अचार बहुत अच्छा होता है, फलाना के घर का अचार बहुत अच्छा होता है। कुछ टिप्स और सीक्रेट होते हैं जो वो स्पेशली जिनके अचार अच्छे बनते हैं ना, वो इस्तेमाल करते हैं। सालों साल ये ख़राब नहीं होगा अचार। आज मैं वो सारे टिप्स और सीक्रेट आपके साथ रिवील करने वाली हूँ। वीडियो खास इसलिए है क्योंकि इसको बनाने के लिए सिर्फ मिनटों का समय ही लगता है। तो आइए देखते हैं हमने ये गाजर मिर्च का स्पेशल अचार, नलिनी स्पेशल अचार कैसे बनाया। इसके लिए मैंने आधा किलो गाजर लिया है और उतना ही तकरीबन ये हरी मोटी वाली मिर्च है। इसे अच्छे से धो लीजिएगा और पानी सुखा दीजिएगा। अब जो ये हरी मिर्च है ना, उसको आपको कैसे काटना है, उसका ये जो पूंछ है इसको काट दीजिए, ठीक है। पूंछ काटने के बाद आप इसके चार टुकड़े कर दीजिए, ठीक है। बीच में स्लिट इस तरीके से लगाइए, ये देखिए कुछ इस तरीके से। फिर ये जो सीड है, ये सीड निकाल दीजिए। बहुत सारे लोग सीड को भी अचार में रखते हैं, तो आप जैसा भी खाना पसंद करते हैं यहाँ पे आप कर सकते हैं, लेकिन मैं सीड्स को ज़्यादा प्रेफर नहीं करती हूँ अचार के लिए। और ये देखिए, मैं एक बार और काट के दिखा देती हूँ कि आपको काटना कैसे है। वैसे आपको एक बात बताऊं, मेरे हाथ का भी अचार काफ़ी लोग पसंद करते हैं। मेरी और भी रेसिपीज़ काफ़ी वायरल हैं, स्पेशली अचार की। अचार बनाना कोई डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं होता, बस छोटे-छोटे टिप्स और सीक्रेट्स होते हैं। अगर आप उसको जान जाएंगे ना तो ये बिल्कुल बच्चों का खेल लगेगा। देखिए, मैंने फटाफट ये सारी हरी मिर्च काट ली। हरी मिर्च को आप गोल गोल भी काट सकते हैं। अब आई बारी गाजर की। गाजर को ना किसी पिलर की हेल्प से काट दीजिए, साफ़ सुथरा कर दीजिए। इसे अगेन आप धो लीजिए, इसका पानी सुखा दीजिए, ठीक है। और उसके बाद इसको इस तरीके से लंबे लंबे भागों में काट दीजिए। वैसे गाजर को आप गोल गोल भी काट सकते हैं, लेकिन पता है ऐसे जब लंबा लंबा आप काटेंगे ना तो देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी। गाजर के बीच का ये पोर्शन जो येलो येलो दिख रहा है ना, वो कभी-कभी बहुत हार्ड होता है, आप उसे निकाल दीजिएगा। ये देखिए, इस तरीके से दोनों काट के हमने रेडी कर लिया। इसे एक घंटे के लिए धूप में रख दीजिए। गाजर मैंने दो से ढाई घंटा धूप में रखा। अब एक पैन में दो बड़े चम्मच सौंफ लीजिए और एक बड़ा चम्मच येलो वाली मस्टर्ड, जो पीली सरसों आती है ना, उसको लीजिए। एक बड़ा चम्मच ये बनारसी राई है, जिसे छोटी राई भी बोलते हैं, इसी से अचार में खटास आएगी। ये देखिए, ये है मेथी, वन टीस्पून है, इसको ज़्यादा मत डालिएगा। वन टीस्पून ही जीरा है, जीरा भी ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं अचार काला काला बनेगा। और इसे धीमी आंच पे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए भुनना है। और भूनने के बाद ना गरम गरम में आप इसे मत पीसिएगा, थोड़ा रूम टेम्परेचर पे ले आइएगा, उसके बाद ही इसको पीसिएगा। ये देखिए, चिटर चिटर की आवाज़ आ रही है, मसाले अच्छे से भून गए हैं, गैस को बंद कर देंगे। और इधर देखिए धूप में ये गाजर अच्छे से सूख गए हैं, दो से तीन घंटा रखा था। हरी मिर्च को ज़्यादा देर धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, आधे एक घंटे में ही ये रेडी हो जाता। मसालों को ग्राइंडर में डाल के इसका बिल्कुल महीन पाउडर बना लें। मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि मैं भूल गई थी इसमें एक चीज़ और डालना, वो है धनिया। साबुत धनिया दो बड़े चम्मच ले लें, इसे भी धीमी आंच पे अच्छे से भून लें। आपको एक बात बता दूँ, मैं चाहती तो यहाँ पे जो पाउडर आता है ना धनिया पाउडर का, वो भी डाल सकती थी, लेकिन उसका स्वाद उतना अच्छा नहीं आता है। जितने खड़े मसाले आप भून करके पीस करके इंस्टेंट डालेंगे, आपका अचार उतना ही खुशबूदार और स्वादिष्ट बनेगा। सॉरी बोल रही हूँ आपका अचार मतलब गाजर और मिर्च का अचार। अब एक और तरीका जो कि सीक्रेट है, मस्टर्ड ऑयल ने मैंने एक कटोरी मस्टर्ड ऑयल लिया है। इसको अच्छा गरम करें और उसके बाद गैस बंद कर दें। जब ये थोड़ा हल्का गुनगुना रहे तब इसमें डालें हींग। मैं एक छोटा चम्मच हींग डाल रही हूँ और हींग डालने के बाद एक छोटा चम्मच कलौंजी डाल रही हूँ। कलौंजी कभी भी पीस के अचार में मत डालिए, इससे दिखने में अचार काला काला लगता है। अचार देखने में अच्छा हो। एक टेबल स्पून मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब जो हमने मसाले तैयार किए ना, उसको डालेंगे। इसके अलावा हम डालेंगे हल्दी एक बड़ा चम्मच, इससे भी रंग अच्छा आएगा और स्वाद भी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आपने देखा ना मसाले मैंने किस तरीके से डाला, ये तरीका ही किसी भी अचार को स्पेशल बनाता है, स्वादिष्ट बनाता है। अब इसके बाद आखिर में हम डालेंगे गाजर और मिर्च और नमक। नमक स्वाद अनुसार नहीं जी, स्वाद से थोड़ा ज़्यादा डालिएगा। अगर नमक और तेल सही रहेगा किसी भी अचार में, सही रहने का मतलब थोड़ा ज़्यादा रहेगा, तो वो अचार कभी ख़राब नहीं होगा। एटलीस्ट पाँच साल तक उस अचार को आप रख सकते हैं। यहाँ पे चार नींबू का रस डाल रही हूँ। आप नींबू की जगह सफ़ेद सिंथेटिक विनेगर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब नेक्स्ट सीक्रेट या टिप बोल लीजिए, अचार को कांच के बर्तन में ही रखें और अचार रखने से पहले इसे अच्छे से धूप दिखा दें ताकि इसके अंदर पानी का कोई भी अंश ना हो। ये एक ज़रूरी टिप है, ध्यान रखें। साथ में जिस भी चम्मच को इस्तेमाल करें उसमें पानी बिल्कुल ना हो। जब भी निकालें आप तो चम्मच सूखा ही होना चाहिए। और हमेशा अचार दो बर्तनों में रखिए, एक छोटे बर्तन में और एक बड़े मर्तबान में, ताकि बड़े वाले को बार बार छूने की ज़रूरत ना हो। जब आप उसे बार बार नहीं खोलेंगे तो उसमें मॉइस्चर नहीं लगेगा और आपका ढेर सारा अचार बर्बाद नहीं होगा। एक छोटा डब्बा रख लीजिए, एक बार निकाला, हफ्तों के लिए आपने उसको इस्तेमाल किया। तो ये जो छुटकू वाला है ये रोज़मर्रा के लिए है।
और बड़े वाले में मैं स्टोर कर रही हूँ। जब छोटा वाला ख़त्म हो जाएगा तो निकाल करके उसमें से भर लूँगी। बस जी, अब इसे धूप वूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। बड़ा ही जायकेदार बना है। शर्त लगा के कह सकती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा, क्योंकि ये जो तरीका है इससे अब आपका achar, आपका पैसा, आपकी मेहनत कुछ भी ख़राब नहीं होगा, गारंटी है नलिनी की। और स्वाद वाह वाह जी, माशाअल्लाह।